हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul study centre में स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको वासुदेव शरण अग्रवाल जी का जीवन परिचय साथ में साहित्यिक परिचय बताने वाला हूं और साथ में रचनाएं बताने वाला हूं, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे लगता है, उम्मीद है कि आप सबको फटाक से याद हो जाएगा, ज़्यादा नहीं है, मैं छोटा करके लिखा हूँ, आप बड़ा करके भी लिख सकते हो। ओके, तो वासुदेव शरण अग्रवाल जी का इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं लेकर आया हूँ। क्या क्या रहेगा इसमें? जीवन परिचय रहेंगे, रचनाएं रहेंगे और साहित्यिक परिचय रहेंगे, ठीक है ना। बहुत लोग कहते हैं कि भैया जीवन परिचय में क्या लिखे, साहित्यिक परिचय में क्या लिखे, रचनाएं क्या है इनकी, तो ये सब लेकर आया हूँ। ज़्यादा टाइम मैं आपको नहीं लूँगा, तीन मिनट में आपका कंप्लीट करने वाला हूँ। देखिए वासुदेव शरण अग्रवाल जी, थोड़ा थोड़ा मैं बता दे रहा हूँ वैसे ही, तो ध्यान से सुन लीजिए कि इनका जन्म जो है मेरठ में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? मेरठ, मेरठ यूपी में पड़ता है। तो अब देखिए इनका बचपन जो है लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश की राजधानी में लखनऊ में व्यतीत हुआ और इन्होंने बनारस यानी कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय से डीलिट की उपाधि प्राप्त की। उन्होंने संस्कृत अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया, यानी कि वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने संस्कृत और अंग्रेजी का बहुत ज़्यादा अध्ययन किए और इनका जन्म मेरठ में हुआ, लखनऊ में इन्होंने इनका जो बचपन का पढ़ाई था वो लखनऊ में हुआ। ध्यान से सुन लीजिए, बचपन की पढ़ाई इनका लखनऊ में हुआ और काशी हिंदू विश्वविद्यालय में इन्होंने डीलिट की उपाधि प्राप्त कर ली थी। और इनका 1904 में, कब? 1900, ऐसे याद कीजिएगा, 1900 याद हो जाएगा ना, 1900 में 4 जोड़ देना तो 1904 हो जाएगा। और इसी में अगर आप 63 जोड़ लेंगे ना तो इनका जो है, इनका जो है मृत्यु, इनका डेथ जो है हो गया था। कितने? तिरसठ साल बाद ये गुजर गए थे, हमारे बीच नहीं रहे थे। तो वासुदेव शरण अग्रवाल, अब मुझे उम्मीद है ऊपर ऊपर से याद हो गया होगा अच्छे से, आप बना के लिख सकते हो। आप सुन लीजिए एक बार, वासुदेव शरण अग्रवाल जी का जन्म उन्नीस सौ चार मेरठ जनपद के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था। इनका बचपन लखनऊ में व्यतीत हुआ और इनकी शिक्षा लखनऊ में व्यतीत हुआ। देखो यार, इनका बचपन कहाँ था? मेरठ में, लेकिन इनको स्कूली शिक्षा लखनऊ में व्यतीत हुआ। इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में क्या किया? पढ़ाई किया, आप पढ़ सकते हो, व्यतीत हुआ। इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से डीलिट की उपाधि प्राप्त की। उन्होंने संस्कृत अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया। ओके, इन्होंने काशी हिंदी विश्वविद्यालय से पुरातत्व एवं प्राचीन इतिहास विभाग के अध्यक्ष के बाद में आचार्य पद को सुशोभित हुए। मतलब ये आचार्य भी बन गए थे, यानी कि हेडमास्टर जिसे आप कहते हो, आचार्य पद पर सुशोभित हो गए थे। उन्नीस सौ सड़सठ में इनका जो है परलोक सिधार गए थे। ठीक है, अब देखिए साहित्यिक परिचय। साहित्यिक परिचय में क्या लिखेंगे? अग्रवाल जी भारतीय संस्कृत, तो देखो अग्रवाल जी भारतीय संस्कृत और प्राचीन इतिहास के प्रकांड पंडित एवं अन्वेषक थे। उन्होंने अपने निबंधों में ऐतिहासिक एवं पौराणिक धर्म का उद्घाटन किया, यानी कि धर्म के बारे में बारे में इन्होंने बताए थे। किसने? वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने। यानी कि जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय आपका कंप्लीट हो गया। अब रचनाएं बचा, देख लीजिए, एक मिनट और है। देखिए निबंध संग्रह, निबंध संग्रह में क्या है, इन्होंने कौन कौन सा लिखा? कल्प वृक्ष, पृथ्वीपुत्र, कल्पलता, भारत की एकता, भारत को मजबूत करने के लिए भारत की एकता इन्होंने किया। कल्प वृक्ष, पृथ्वी, पुत्र, कल्पलता, इन्होंने इतना निबंध संग्रह इनका है। I hope समझ में जरूर आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बस इसी प्रकार से शॉर्ट वीडियो अब लेकर आऊंगा, छोटा छोटा वीडियो, जिससे कि आपका समझ में आए। धन्यवाद।